कुशा के दांत इतने गंदे हैं, उसका नाम उसके दांतों पे ही है, कुशा कपिला।
क्या India में रोस्ट comedy Ban हो जानी चाहिए?
भाई मुझे जैसा लग रहा है यहाँ पे सारे के सारे लोग जो हैं बहुत जल्दी ऑफेंड हो जाते हैं किसी भी चीज से, जहां कहीं भी उनको थोड़ा सा अगर एजी जोक मिल जाता है, कोई ना कोई तो उठ के आ ही जाता है।
जी। यार पर आप ये बताइए, अब मुझे बुरा लग गया तो लग गया, किसी को भी लग गया तो अब इस पर आप ये तो नहीं बोल सकते कि आपको कैसे बुरा लग गया मैडम।
लग नहीं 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 मैडम की बात नहीं है, मतलब बात यह है कि किसी को भी अगर बुरा लग जाता है तो आप के पास ज्यादा ऑप्शन बचते नहीं है, क्योंकि आप आगे खाली यही बोलते हो भाईजान माफ कर दो, सॉरी सॉरी हमसे गलती से हो गया।
यस हाँ। बट प्रॉब्लम ये नहीं बोल रहा कोई सॉरी, ये जो हम बात कर रहे हैं कुशा कपिला जो एक social media influencer है और समय रैना के बारे में।
कौन नहीं बोल रहा यार, अब तो Actor बन गई है, अब तो प्रमोशन कर दो यार बेचारी का।
जी जी yes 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 actor and influencer and Samay Raina is what, YouTuber and comic.
उन sir हाँ, स्टैंड अप कॉमिक है, बढ़िया कॉमिकस्तान वॉमिकस्तान में करके आए हैं और हर जगह जाके कलेश तो मचता है यार, इनकी लाइव स्ट्रीम वगैरह में भी कलेश मचता है। और इनके स्कूल, इनके जोक जो है ना, वो लोग कहते हैं कि बड़े ही स्कूल के क्रूड ह्यूमर की तरह होते हैं। हालांकि लोग बोलते हैं कि नहीं यही आजकल रोस्ट में यही चलता है
हाँ, बहुत ही हाँ, यही लोग मतलब ये फ्री पास दे रखा है समय रैना को कि यार ये जोक मारेगा तो ऑफेंड नहीं हो सकते क्योंकि ये तो ऐसे ही करता है
यार, करता तो है। और यही I think जो पूरा ये कंट्रोवर्सी हुई, कुशा कपिला गई आशीष सोलंकी वाले रोस्ट शो के अंदर और वहां जाकर अचानक से समय रैना उनके ऊपर अनलीश कर दिया गया किस तरीके से कि भाई जोक्स उनके censor करने पड़ गए।
हम्म।
लेकिन ये सारी कंट्रोवर्सी हो गई, वो 6-7 मिनट जितना भी क्लिप उनका censor करा गया। और मजे की बात पता है क्या है कि उसमें आशीष सोलंकी बोलते हैं ये अनसेंसर्ड शो है, ये अनसेंसर्ड शो है। और उसके बीच में आप सोचो कि समय रैना ने कितने कलेश काटे कि उसको censor करना पड़ेगा बाकायदा।
पर देखिए अनसेंसर्ड तो अब हमारे, हम भी बोलते हैं हम अनसेंसर्ड अनफिल्टर्ड है, पर कोई तो बीप लगानी पड़ती है।
यार देखो, हम लोगों के लिए काम करते हैं, हमारी जो ऑडियंस है, हम जब लोगों के लिए काम कर रहे होते हैं तो उनकी सेंसिबिलिटीज को भी बहुत ज्यादा दिमाग में रख के आपको चलना पड़ता है। और जैसा भी भाई जो लोग पसंद करते हैं हम तो उनके पसंद के लिए काम कर देते हैं, तो फिर उसके अंदर बीप लगाने में कैसी शर्म।
बट जो अभी मामला चल रहा है वो ये है कि कुशा कपिला गई रोस्ट में और वो रोस्ट हुई और फिर उन्हें अच्छा नहीं लगा कुछ जोक्स, उन्हें लगा कि बहुत ही जोक्स थोड़े से बिलो the belt हो गए हैं तो डीह्यूमनाइज हो गया।
हम्म डीह्यूमनाइजिंग,
वो अपने आप को फील कर रही थी कि जैसे उनको सेक्सुअलिटी पे उनकी
एलियन बन गई वो, ह्यूमन नहीं रही तो क्या बनी है।
यार उन्हें बुरा लग गया, बेसिकली बात ये है उन्हें बुरा लग गया कि जो जोक्स है, तो उन्होंने बस एक स्टेटमेंट दिए कि यार मैं उधर गई क्योंकि वो मेरे दोस्त थे, अब मुझे बुरा लगा तो मैंने उन्हें रिक्वेस्ट करी कि जोक्स काट दो, तो उन्होंने बीप कर दिए, बस यही बात हुई।
हाँ। काट दिए, हाँ। बट इसमें मतलब बहुत से लोग इस पे, अच्छा कुशा कपिला को इस चीज के ऊपर भी ट्रोल कर रहे हैं कि अगर आप एक रोस्ट शो पे जा रहे हो तो फिर आप और ज्यादा क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो।
हम्म।
लेकिन I think यहाँ पे कुशा कपिला ने जो उनका एक बड़ा लंबा चौड़ा स्टेटमेंट आया, आप थोड़ा शॉर्ट में कुछ बताना चाहोगे, उसके बाद मैं अपना पॉइंट कंटिन्यू करता हूँ।
हम्म। जी, उन्होंने बोला है कि वो गई थी क्योंकि वो उनके दोस्त थे, उन्हें नहीं पता था कि रोस्ट शो में किस टाइप के comedy होगी और उन्होंने पूछा भी नहीं क्योंकि उन्हें लगा यार ये तो मेरे दोस्त हैं।
हम्म करेक्ट,
और फिर उन्होंने नेगोशिएट करा उनसे कि यार ये काट दो, ये बीप लगा दो, ये कर दो, और उन्होंने बोला कि उन्हें बोला गया कि तुम डिजर्व करती हो ये जोक्स,
हाँ।
अच्छा, ये तो ऑडियंस ने बोला होगा, ये वैसे नहीं, उनके दोस्तों ने नहीं बोला होगा।
नहीं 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 आ, उन्होंने बोला I have been told that I deserve these jokes and as a divorced woman उनको
नहीं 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 डिजर्व, ये ऑडियंस के वो जो कमेंट्स आते हैं ये वो ट्रोल्स होंगे, ये मेरे को नहीं लगता यार उनका कोई दोस्त क्यों बोलेगा ऐसे।
नो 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 उन्होंने बोला during negotiation I was told that I deserved these jokes.
अरे वही वो ऑडियंस के साथ देखो, ये बड़ी सारी ना एक यहाँ पे मिसकंसेप्शंस हैं। अब मैं बताता हूँ आपको, तो इन्होंने एक रेफरेंस ये भी दिया था अपने स्टेटमेंट में कि जिस तरीके से वेस्ट में जब रोस्ट होते हैं तो वहां पर पहले से जोक्स जो होते हैं आपको बता दिए जाते हैं। आपको अगर याद होगा, मेरे ख्याल 2015 में एआईबी का रोस्ट भी आया था और वहां पर भी जो तन्मय और जितने भी एआईबी के लोग थे उन लोग ने रणवीर रणवीर अलाहाबादी कह रहा हूं मैं, Ranveer Singh और साथ में अर्जुन कपूर थे, तो इन लोग को जब रोस्ट करा था और करण जौहर भी साथ में थे, तो वो जोक्स शेयर कर रहे थे पहले से, सब स्पोर्ट थे, सब लोग वहां पे बड़े सारे सेलिब्रिटीज आए भी थे।
Hmm hmm Ranveer Singh हम्म
पॉइंट ये है कि उनको बताया गया रोस्ट करना है और बाद में किस लेवल पे उनकी ऐसी तैसी करी जाएगी, रोस्ट किया जाएगा, तंदूर पे भूना जाएगा, ये उनको बताया गया। यहाँ पे इनसे गलती ये हुई है, जो ये कह रही है कि रूकी मिस्टेक है, दोबारा नहीं करूंगी या दोबारा रोस्ट पे नहीं जाऊंगी, इन्होंने पहले से नहीं पूछा कि किस लेवल तक जोक्स जाने वाले हैं, तो यहां पे कहीं ना कहीं गलती जो है वो इनकी ये रह गई थी। अगर ये अगर पहले से ही पैरामीटर्स अगर सेट हो जाते तो शायद इतनी तकलीफ इनको ना होती।
तो ये मान रही हैं, पर ये देखिए तकलीफ हुई नहीं हुई कैसे भी हुआ, उन्होंने बोला कि मेरी गलती थी, मैंने जोक्स नहीं पूछे, अब जोक्स हो गए हैं, मुझे बुरे लगे हैं तो मैंने बीप करा दी।
हाँ।
तो इसमें क्यों लोग हर्ट हो रहे हैं यार कि उन्होंने कैसे वो उनके यूं क्यों बोल रहे हैं कि तुम आई क्यों?
यार यार देखो रोस्ट के अंदर अगर देखो आ, क्या होता है कि अगर आप पैरामीटर या बाउंड्री या जो भी है आप सेट अगर नहीं करते हो, roast as a form of comedy, मतलब आप अगर थोड़ी हिस्ट्री में भी जाते हो, आपको जो ऑर्गेनाइज्ड रोस्ट की हिस्ट्री है आप 1900s तक पहुंच जाओगे, और उसके बाद जो टेलीवाइज रोस्ट है वो 1960s में होना शुरू हुआ है, अगेन यहाँ पर नहीं वेस्ट में होना शुरू हुआ 60s 70s, और करते करते वो आज के डेट में वेस्ट में यहाँ तक पहुंच गया कि जो फॉर्मर प्रेसिडेंट है यूएस के डोनाल्ड ट्रंप भी जाके ऐसे शोज पे जाके रोस्ट हो चुके हैं और भयंकर रोस्ट हुआ है। वहां तो कोई लेवल ही नहीं होता कि भाई यहां पे लाकर रोक देना है। तो रोस्ट की जो एज अ फॉर्मेट जो है उसकी खासियत यह है कि इसमें कोई लाइन नहीं है जो क्रॉस आप ना कर सको।
तो मैं बोल रही हूँ ना हो लाइन।
मैं कह रहा हूं कि यहाँ पे लाइन पहले से असर्टन अगर कर ली जाती, क्योंकि अक्सर किया जाता है, ऐसा नहीं है।
हम्म
और इन्होंने कहा कि इनके एपिसोड के बाद, क्योंकि इनका जब फेब के अराउंड जब इनका शूट हुआ था उसके बाद आशीष सोलंकी और जो उनकी टीम थी राइटर्स की, उन्होंने ये सारा सोचा कि आइंदा आगे जो भी एपिसोड होंगे उसके अंदर इतनी लाइन क्रॉस नहीं होनी चाहिए। तो ये भी गलती से सीख रहे थे, वो भी गलती से सीख रहे थे। लेकिन मुझे ये लगता है कि I think India में comedy को लेकर ना बड़े टची लोग हैं।
मेरे को बस ये लगता है कि लोगों को इससे प्रॉब्लम क्यों हो रही है कि यार उसको बुरा लग गया अपने जोक के बारे में। अगर मुझे कोई चीज़ बुरी लगी जो चार लोगों के सामने शूट हो रही है, मैं क्यों चाहूंगी कि मिलियंस के पास वो जाए?
हाँ। हाँ। नहीं, करेक्ट बात है, उन्होंने वो काट दिया तो मेरे को, मुझे उनकी डिमांड कोई गलत नहीं लग रही है।
हाँ, तो फिर प्रॉब्लम कहाँ आ रही है लोगों को, मुझे ये बताइए।
प्रॉब्लम ये है कि वो भी यही बात पे डिबेट कर रहे हैं कि रोस्ट एज अ फॉर्मेट वो है ही ऐसा कि जब तक आपको बुरा ना लगे अंदर तक, आप मतलब रोस्ट के अंदर आप सोचो ना, कोई उसमें वो नहीं है, कोई फिल्टर नहीं है।
Yes.
आप बिलो the belt जाते हो, आप उसके अंदर डार्क ह्यूमर ट्राई करते हो, आप उसके अंदर जो भी मतलब जितनी उसमें सेक्सिज्म हो या कुछ भी मतलब गलत से गलत, आप जो प्रोप्राइटी के जो भी प्रॉपर उसके जो रूल्स होते हैं, आप किसी तक नहीं जाते हो।
हम्म मैं बोल रही हूँ, मैं बोल रही हूँ आप गालियां दो, आप माँ बहन की गालियां दो रोस्ट के अंदर, पर अगर मुझे बुरा लग रहा है इस बात से कि मुझे गालियां पड़ रही हैं, मैं तो अपनी कंट्रोल में जो भी होगा वो करूंगी ना उसे रोकने के लिए।
हाँ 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 हाँ, नहीं बिल्कुल सही बात है।
तो वही कुशा कपिला ने करा।
उन्होंने नहीं, अच्छा एक चीज और है जो ऑडियंस जिस चीज के ऊपर मैंने कई सारे आर्टिकल्स देखे थे और कई सारे कमेंट्स भी देखे थे, कई लोगों ने ये पॉइंट आउट करा है कि कुशा कपिला का जो ये कंट्रोवर्सी है जो दो महीने पुरानी हो चुकी है, उस पर उनका रिएक्शन अब आ रहा है। देखो रिएक्शन कभी भी आ सकता है, तो उस चीज के ऊपर ना जाए तो बेहतर है, फालतू की मतलब और उस पर बवाल कटेगा। लेकिन वो कह रहे हैं कि जो भी इनके आर्टिकल्स आ रहे हैं ना जिनके ऊपर लिखा हुआ है, एक तो मतलब कि पीआर है या असली आर्टिकल है जो भी है, नीचे उनका लिखा रहता है कि उनका ये स्टेटमेंट आया और नीचे लिखा है कि उनकी अगली वेब सीरीज आने वाली है जल्दी हॉटस्टार के ऊपर, दिव्येंदु के साथ या जिसके साथ भी आ रही है।
हम्म। हम्म।
तो फिर बहुत से लोग कह रहे हैं कि अरे यार दो महीने बाद तुम ये कर रहे हो कि कहीं दोबारा से तुम्हारा भुनाने की कोशिश तो नहीं है।
देख अब मेरे इस पे दो पॉइंट है।
हाँ।
एक, मुझे जब भी बुरा लगे मैं तब बोलूंगी क्योंकि मुझे बुरा लगा।
करेक्ट बात है, बिल्कुल सही बात है,
लोगों का ये भी था कि आ, जिन पे मीटू का केस लगा था, लोग बोल रहे थे कि इसने इतने सालों बाद क्यों लगाया, तो मतलब मुझे जब भी बुरा लगेगा मैं तब उसकी बात करूंगी।
करेक्ट बात है, सही,
दूसरी बात, अगर मेरी सीरीज आ रही है तो मैं प्रमोट करूंगी उस सीरीज को, और जिस भी आर्टिकल में मुझे लिखवाना है मैं लिखवाऊंगी।
ये भी ठीक है भाई, everything is commerce, commerce is everything.
और मुझे Yes, तो आप इसमें आप गलती नहीं निकाल सकते कि ये प्रमोशन क्यों हो रहा है यहाँ पर, ये अगर प्रमोशन में बात कर रही है कि मेरे ऊपर रोस्ट हो गया तो ये क्यों बोल रही है यार, it's business यार।
हाँ तो ठीक है, मैं तो मैं तो मैं तो कुछ कह ही नहीं रहा, मैं तो कह ही रहा हूँ कि भाई लोग जो है वो पॉइंट आउट कर रहे थे, मैं कमेंट्स पढ़ रहा था। हालांकि कुशा कपिला जो है वो कह रही थी कि उनके साथ इतना गलत गलत हो गया, उनका रोस्ट हो गया, ये हो गया।
हम्म, हम्म।
बहुत से लोग जिनको ये कंट्रोवर्सी नहीं पता होगी उनको ये लग रहा होगा कि हाय बेचारी कुशा फंस गई है, रजिया गुंडों में फंस गई, कुछ ऐसा हो गया।
<laughs> हाँ।
लेकिन ये नहीं पता होगा बहुत लोगों को जिन्होंने एपिसोड नहीं देखा, कुशा भी तो आगे से रोस्ट कर रही थी, उनकी बारी भी आई थी, उन्होंने भी भर के रोस्ट करा था उनका।
हाँ, तो मतलब इसमें पॉइंट वही रह जाता है यार कि किस हद तक करना चाहिए।
तो मतलब ऐसा नहीं है, वही बात है कि वो हद अब उनके दिमाग में अलग होगी, क्योंकि म्यूचुअली बैठ के तो कोई हद सेट करी नहीं है, उनके दिमाग में एक अलग होगी, बाकियों के दिमाग में अलग होगी।
हम्म।
अब यहां पे पंगा पड़ गया क्योंकि डीह्यूमनाइज जहां तक होने की बात हुई है, अगर कुशा को लग रहा है कि उन्होंने वो हो गई हैं, इतने गंदे गंदे जोक मारे उनके ऊपर, पर्सनल लाइफ पे, डिवोर्स पे, या जो भी बॉडी की एनाटमी पे जैसे भी बात करनी है, इन्होंने भी ठीक ठाक मारे।
हम्म। हाँ, तो सबकी हाँ। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
मैं दो चार सैंपल इन्हीं के रोस्ट में से निकाल के लाया हूं, तो अगर दूसरा बंदा भी कह सकता है इसके ऊपर, हालांकि रोस्ट में सब जायज है, लेकिन उन्होंने भी थोड़ी सी ऐसी बातें करी हैं जो अगर किसी को प्रॉब्लमेटिक लगनी हो तो लग जाएंगी।
जी जी बताइए। हम्म।
तो कुशा कपिला ने एक जोक मारा था कि रविंदर भैया सैनिटाइजर निकालना, हाथ वाथ मिलाएंगे ये शो के बाद, लूजर्स वूजर्स जो हैं।
हम्म।
अब इसके अंदर आप कह सकते हो कि भाई क्या छुआछूत करने की कोशिश कर रहे हो।
हम्म।
बहुत से लोग इस बात पे ऑफेंड हो सकते हैं कि आप क्या यहाँ पे कास्ट वास्ट का कुछ सीन लेके चल रहे हो या क्या नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हो कि आपको सैनिटाइजर की जरूरत है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद गुरलीन को बोला कि यार ट्रैक्टर पार्क कर लिया तूने, कि पंजाब से है तो स्टीरियोटाइप उनको भी कर लिया। और दूसरा कि श्रेया का ई रिक्शा, बार बार कि श्रेया ई रिक्शा चलाती है, बिहार से है ई रिक्शा चलाती है, तो अगेन फिर ये ये बिहार का स्टीरियोटाइप।
हम्म। देखिए,
दूसरा ये कि इसके श्रेया के पापा चोरी करके आए थे, तो अगेन आप खाली श्रेया के ऊपर नहीं रह रहे, उनकी फैमिली तक भी जा रहे हो, तो फिर बिहार।
जी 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 जी।
और उसके बाद फिर ये भी है कि <laughs> भाई आप गरीब लोग जो हैं उनको आप ऑफेंड करने की कोशिश कर रहे हो।
हाँ। बट मैं ये बोल रही हूँ जिन लोगों पे एक मिनट रुकिए, एक यार बोलने दीजिए यार मुझे, मैं आपके सारे नो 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 वेट करिए आप, मैं बोल रही हूँ कि ये सारे जो जोक्स हैं, अगर कुशा ने वो जोक्स मारे और लोगों को बुरा लगा उस जोक्स में, कोई नहीं बोल रहा कि तुम मत बोलो कि तुम्हें बुरा लगा।
समय को स, एक बीप बीप लगा, अरे ये ये दो पॉइंट रह गए मेरे, छोटे छोटे दो पॉइंट रह गए। अरे यार हाँ Correct, हाँ।
कुशा बस बस ये बोल रही कि मेरे को बुरा लगा, मैं बोल सकती हूँ अपने लिए, तो अगर उनको बुरा लगा वो बोले अपने लिए, तो ऐसे आपको सौ क्या चार
हाँ। नहीं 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 नहीं, मैं खाली ये पॉइंट रख रहा हूं कि अगर आपको लग रहा है कि सिर्फ कुशा के साथ ऐसा हुआ, कुशा ने भी आगे कई जोक्स मारे और मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूं कि उनको नहीं मारने चाहिए थे।
जी
भाई रोस्ट के अंदर एक से एक घटिया लेवल के जोक मारे जा सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है, फॉर्मेट ही ऐसा है, तो उन्होंने भी मारे हैं। तो अगर आपको ये लग रहा है कि खाली कुशा के साथ गलत जोक्स मारे गए, कुशा ने भी मेरे ख्याल से आगे कोई पॉलिटिकली करेक्ट जोक तो कहीं नहीं मारे हैं कि जाकिर ने कुल्लू को फर्जी मुशायरा पे इसलिए रखा हुआ है क्योंकि उनके मेकअप दादा घर चले गए हैं, भाई उसके अब बॉडी के जो लुक्स हैं उसके हिसाब से मजाक बना रहे हैं, ये भी डीह्यूमनाइजिंग होता है।
तो मैं तो बोल रही हूँ मारे हैं जोक्स होता है, पर वो बोलेंगे जिनको बुरा लगेगा।
नहीं मैं वही कह रहा हूं, मैंने कहा इन्होंने तो रेसिस्ट बातें कर दी, सेक्सिस्ट बातें कर दी और मतलब जितने भी और चीजें हो सकती हैं।
तो कुशा तो कुशा तो डिनाई नहीं कर रही कि भाई मैंने जोक्स नहीं मारे, वो बोल रही मैंने भी जोक्स मारे, मुझे ये पड़े जोक्स, पर मुझे बुरा लगा, किसी और को बुरा लगा, भाई तुम भी बोलो जोक्स।
नहीं नहीं मैं तो दे, देखो मैं मैं सिर्फ दो चीजें जो हैं वो एक साथ रख रहा हूं। मैं मैं ना कुशा, मैं इसमें कुशा को भी गलत नहीं कह रहा हूं, मैं कह ही नहीं रहा हूं, मैं कह रहा हूं उनके जोक्स बिल्कुल वैलिड हैं इनके फॉर्मेट के हिसाब से।
तो आप इतनी देर से कहना क्या चाहते हैं, अगर आप उनको भी गलत नहीं बोल रहे, उनको भी नहीं बोल रहे गलत, तो आपने हिस्ट्री सुना दी मुझे रोस्टिंग की भाई।
भाई मैं मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि जो मिसकम्युनिकेशन थी, भाई ऐसा है कि इनकी मिसकम्युनिकेशन हुई थी जिसकी वजह से इतना बड़ा बवाल बन गया। और दूसरा ये कि शायद इंडियन ऑडियंस रोस्ट के लिए आज की डेट में तैयार नहीं है। हम लोग भी जब यहाँ पे रोस्ट करते हैं तो बहुत सारी चीजें दिमाग में ही रख के करते हैं कि यार किसी के फैमिली पे ना जाए, किसी के ऊपर पर्सनल कमेंट उस तरीके के ना करें, एनाटमी पे ना जाए, उस तरीके के जोक्स ना मारे। तो वो चीजें हम भी अपने दिमाग में फिल्टर रख के चलते हैं कि लोग बुरा नहीं मानने चाहिए। At the end of the day हम भी ये फन के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए कर रहे हैं। तो अगर इतने सारे फिल्टर लगाने पड़े एक ऐसी आर्ट फॉर्म पे जो कि अनसेंसर्ड कहलाती है, तो इसका साफ मतलब यही है कि इंडिया रोस्ट के लिए तैयार नहीं है।
जी हो सकता तैयार नहीं, मुझे लगता है यार इंडियंस टची हैं तो हैं यार, मैं तो मान रही हूँ कि टची हैं, रोस्ट हद में ही करना चाहिए यार।
है वही तो मैं कह रहा हूं,
लो और लोगों को बुर, लोगों को बुरा लग रहा है तो उनको रोकना नहीं चाहिए कि भाई तुम्हें क्यों बुरा लग रहा है, ये तो फॉर्मेट है, बुरा लग रहा है तो आप बोलो, आपको बुरा लग रहा है आप बोलो, आपको नहीं बुरा लग रहा तो चुप रहो।
रोस्ट हद में। और आपको क्या लग रहा है आप भी बोलो नीचे कमेंट्स में बताओ यार, ये रोस्ट फॉर्मेट इंडिया में क्या Ban होगा, क्या होगा इसका, ये रोस्ट फॉर्मेट के लिए इंडियंस तैयार है या नहीं है, हद क्या होनी चाहिए उसकी।
और हद, हद क्या होनी चाहिए रोज जोकिंग।
और ये कुशा और समय रैना वाले मैटर के अंदर आपका क्या ओपिनियन है, आप ये भी नीचे लिख दो यार फटाफट से।
मेरा नाम है सानिया, आप देख रहे हैं स्विच।
मैं हूं अभिषेक, स्विच।